आप इम्याजिन करों कि यहां पर एक सुमिंग पूल है बड़ा सा और एक तरफ दीप वाटर है एक तरफ शैलो वाटर है यहां पर सुमिंग पूल के साइड में तीन लोग बैठे होने हैं और बैठ करके अपने अंदर ही अंदर कुछ सोच रहे हैं जो पहला आदमी है वो सो है कि हमको सुमिंग करनी है तो कोई भी ऐसा काम जो आप अपने पूरे दिल से करना चाहते हैं और उसकाम को कर ले तो वह क्या है सक्सेस है और अगर आप करना चाहते हैं अपने पूरे दिल से और उसकाम को ना कर पाई मरते दम तक तो वह क्या है पेलिया है तो तो तीन लो बड़ा मुश्किल सा लग रहा है, पता नहीं, कैसे कर पा रहे हैं? और उसका मन तो कर रहा है, लेकिन उसके अंदर ही अंदर एक डर है कि अगर मैं गया, और डूब गया तो क्या होगा? कोई मुझे बचाएगा भी या नहीं बचाएगा? अरो मेरा तो जो होगा सो होगा मेरी family का क्या है और उसने मरते दम तक कभी भी try ही नहीं किया swimming करने गहां तो यह रास्ता कहा जा रहा है guaranteed failure की तरफ जा रहा है इसकी शुरुवात कहांसे होती है इसकी जड गया है कि swimming करनाक मुश्किल है कहीं ना कंदूशी की विए सबसके तो तुसके दिमांख वहां पर यह बड़ा इंट्रस्टिंग किरेक्टर है उसने देखा वहां पे लोगों को सुमिंग करते हो और देखकर के वह मनी मन सोच रहा है इसमें गया बड़ी बात है गहरे में देख रहा है लोगों को सुमिंग करते हो इसको सुमिंग आती नहीं है करना है डिजायर है लेकिन देखकर के बोल के रहा है इसमें गया बड़ी ब हुआ होता है तो वोई हुआ उसके साथ कि उसने देखा और देखकर इसके अपने दिमाग में बोला यह क्या है संदीप महिश्वरी बोलता रहता है असान है असान है वो ख़ड़ा हूँ अपनी जगे से जा करके चलाग लगा चैनल कि अब इस बंदे का क्या होगा बताने की जरुत है गैरेंटीड या तो डूबेगा डूबा तो मरा या अगर किसी की नजर पढ़ गई तो उसको उठागर के बाहर रखेंगे अब पूछेंगे भाई क्या हुआ था क्या प्रॉप्लम है क्या चाहिए क्यों किया यह सब और यह भी रास्ता गैरेंटीड फेलियर की तरफ जा रहा है क्योंकि जल्दी बाजी में बिना सोचे समझे बिना एक काम को सीखे कि करना कैसे है हम सीधा जा करके गहरे पानी में छलांग लगा देते हैं यह दो एक्स्ट्रीम सिचुएशन हैं एक तरफ तो हमारे दिमाग में डर बैठा हुआ है एक तरफ इतनी जल्दी बाजी है कि बिना सोचे समझा में एकदम से चलांग लगा ले यहां पर भी मरे ही मरे क्योंकि अगर वो बंदा बच भी गया उसको किसी ने बचा भी लिया तो जिन्दगी भर के लिए उसके अंदर एक डर बैठ जाएगा कि मैंने सुमिंग करी थी मैं नहीं कर पाया डूपते डूपते बचा अब मैं कभी ट्राइए नहीं करूँ ना तो वो सुमिंग ट्राइए करेगा ना ही कुछ और ट्राइए कर पाएगा क्योंकि बार बार दो एक्स्ट्रीम सिटूइशन के बीच में एक सिंपल सा रास्ता जा रहा है जो सक्सेस की तरफ जा रहा है मतलब कि जो तीसरा लड़का बैठ उसने क्या किया उसने देखा वहां पे लोगों को सुमिंग करते हैं तो बिल्कुल देखने में मेरे जैसे हैं इनकी भी दो समझा कि सुमिंग आपने कहां से सीखी थी कैसे शुरुआतव करी थी ऊण लोगों ने इ्शारा किया कि अभी हम यहां कर रहे हे हैं घहरे पानी लेकिए नव Freddie फ से करने के लिए कोई रिस्क है ड़र है किसी देखि कोई प्रॉबלम मैं यह 100 विए इनए कोई डर नहीं है फोल। नहीं क्यों दिल्धिन सब्सक्राइब है तो उसने क्या किया जा करके shallow water में swimming को करना सीखा, धीरे धीरे try करता रहा करता रहा करता रहा उसको swimming आ गई, अभी भी deep water में जा करके सीधा center में नहीं गया हो, तो उसको पता है कि अगर में टककर हुई तो डूबा कोई बचाने वाला भी नहीं होगा, तो side-side में swimming कर रहा है shallow में सीखने के बाद में, ताकि अगर कभी दूबा, तो पास में rod है जिसको पकड़ा जा सकता है, बचा जा सकता है, जब वहाँ पर expert हो गया, तो वह कहां गया, गहरे पानी, किसने रोका है, अब उसको आ गई है swimming, अब उसके लिए swimming करना जो पूरी दुनिया के हवा है, ड इसको नहीं आता हूँ, उसके लिए बहुत बड़ा हुआ है, कि भई कैसे करूँ, क्या करूँ, ये लोग कैसे कर पा रहे हैं, मेरे से तो होता ही नहीं है, मैं बड़ी कोशिश करता हूँ, ऐसे सी चीज़े आती है माइंड में, तो अब वो घहरे पानी में swimming कर रहा है, तर Yes or No? Yes, अगर वो चाहे तो कर सकता है, क्योंकि अब वो swimming सीख चुका है, जो दुनिया के लिए देखने में next to impossible है, क्योंकि उसने थी practice करी है हमाँ पर, कि उसके लिए नदी में swimming करना कोई बड़ी बात नहीं है, चाहिए लहरों के साथ तैरना हो, चाहिए लहरों को चीरते ह होए आगे बढ़ना हो, उसके लिए कुछ भी बड़ा नहीं है, अब problem क्या है, देखो कितना मज़िदार है कि ये सारी बाते हम सबको पता है, हम सबको पता है क्योंकि हमने कोई भी sports खेलना सीखा है, तो बिल्कुल ऐसे ही सीखा है, swimming किसी ने भी सीखी है, सबने यही किया ह है, वो एक example मैंने दिया था, कि उसने जा करके छलांग लगा दी, कोई छलांग लगाता है क्या, swimming सीखने के लिए, नहीं, तो sports में हमको ये बाते याद रहती है, हर तरह की sports में हमको ये बाते याद रहती है, real life situations में आ करके हम इन सब बातों को बोल जाएंगे, और जाने अंजाने ऐसे track पे निकल जाते हैं, जो guaranteed failure की तरफ जा रहा है, जिसको हम देख ही नहीं बाते हैं, और जब तक देखते हैं, तब तक बहुत देर हो चुकी होती है, तब तक या तो डूप चुकी होते हैं, या फिर खेल खत्म हो चुका होती है, इसका मैं आपको real life example देता हूँ, यहीं जो लोग आप में से बैठे हुए हैं ना, उसी से related, ताकि आप उसको बिल्कुल exact clarity के साथ समझ पाओ, कि real life में अब क्या हो रहा है, मैंने भी आपको एक sports का example दिखा, आप में से कितने लोग हैं, जो अभी पढ़ाई कर रहे हैं, मतलब कि students हैं, या तो school में या college में, या job कर रहे हैं, पूरा सुन लो, या job कर रहे हैं और आगे जाकर के अपना खुद का business करना चाहते हैं, और सिर्फ चाहते नहीं हैं, उनका burning desire है, कि मुझे हर हालत में अपना business करना है, एक ना एक बार try जरूर करना है, कितने लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, एक सच बात बताओं आप लोगो को, सुनने में थोड़ी सी कड़ी लगेगी, लेकिन सच है, क्योंकि जब तक हम चीजों को समझेंगे नहीं, तब तक हम problems के solutions नहीं निकाल पाएंगे, तो सच बात ये है, based upon thousands of surveys and researches worldwide, ऐसी बहुत सारी studies हुई है जहां से data निकल करके आया है, और उस data के base में आपको ये बात बोलने वाला हूँ, कि अभी जितने भी लोगों ने हाथ उपर किया था, बहुत लोगों ने किया था, बहुत लोगों ने किया था, बहुत ने 80% को दुबारा करेंगे, इसका burning desire है कि विजनस करना है, कड़वा आपको लग रहा है कि मैं फेल होगा, अगर लगता तो हाथ उपर क्यों करता है, वो डिजायर उखता ही कि उसके अंदर, अच्छा आपको लग रहा है और आ फिर भी करोगे, ये बात, दबंग थरी, तो सब को लग रहा है कि हम successful होंगे, हम तैयर पाएंगे, लेकर ढूप जाएंगे, क्यों, वजे क्या है, और बताओं किस तरह से फेल होंगे, आप में से जिन्नों ने भी हाथ उपर किया था, आदे से ज्यादा लोग ऐसे होंगे, और ऐसी बहुत सारी रिसेर्च इस हो चुकी है, जिसके बेस में बात कर रहा हूं, कोई theoretical बात नहीं है, प्राक् इसलिए नहीं कि उन्होंने किया और फेल हो गया, इसलिए कि उन्होंने कभी ट्राइ ही नहीं, वो डिजायर उनके अंदर ही चला गया, बाकी के जो 50% लोग बचे, उसमें से भी 80% से ज्यादा लोग फेल हो जाएंगे, क्योंकि अब इसको ध्यान से समाझना, क्योंकि वो बिना सीखे के बिजनस क्या है, बिना समझे के बिजनस क्या है, बिना लर्निंग पे फोकस किये अर्णीं को ध्यान में रख करके बड़ा से बड़ा स्टेप उठाएंगे, और गुरी सरी के से पहलोगे। कि माला सीजी उस घहरे पानी में जा करके छलांग लगाएंगे गैरेंटी और अपने आस पास में अगर आप देखोगे तो आपको ऐसे लाखो लोग नजर आजेंगे जो यही गलती बार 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 कर रहे हैं आपको प्रैक्टिकली बदाता हूं किस सरी कैसे मुझे पता नही कि मैं कई किसी फंक्शन्स में जाता हूं या यह Q&A सेशन्स होते हैं अलगलग जगह पर लोग मिलते हैं तो लोग जातर अपनी कहानी सुनाते हैं कि बाई देखो मेरा यह ड्रीम था यह बिजनस करने का और मैंने सारी कि सारी सेविंग जो भी मैंने जौब में से कमाई थी लगा दी कोई कहता है मैंने लोग लिया कोई कहता है मैं लोग उसे पैसा उधार लिए आइडिया भी बढ़िया था मुझे लग भी रहा था मैं कर ढूंगा ने कर नहीं पाए ना बुरी दरे से तरह से अम मैं क्या क्रूं बता हूँ हैं मैं औरdragon बताता हूं थ也 depths करना कां जो मैंने दूरिंग गाजम्पल आपको दिया था उसने जा करके चलांग लगा दिए और वो कुर्फ गया तो से बंदा क्या पुछे दाव रूप lg लगा दिया 20 लाद रुकर लगा दिया क्योंकि आइडिया अच्छा है क्या मतलब है कहीं से समझा किसी ने आपको गाइड किया कोई बंदा जो सक्सेस्फुल हो यह अपनी दादी और नानी के साथ में बैट कर एक प्लान डिसकस किया किसके साथ डिसकस किया वाई किसे सीखा यह तो बता दे कहां से सीखा कैसे सीखा किसी के पास कोई जवाब नहीं होता है टूंट है एनी क्लू प्लीव में बाग और भूंफिर आ जाते हैं यह लेकिन आइडिया तो ऐसा था मेरा प्लान तो ऐसा था मैंने का वो सब तो ठीक है मुझे समझ आ रहा है मैंने का बता भ अब हाथी को टेड़ा चला रहे हो उतको सीधा चला रहे हो और जाकरके चेश ने बैड़ गये एक ऐसे खिलारी के सामने ऐसे कॉंपुटीटर के सामने चुशलों से चेस खेल रहा है बिजनस की बात कर रहूंग जैस से रिलेट करो बिजनस और चेस्व में ज्यादा है नोग आई कार रहा है कैसा पूनस्स कर रहा है क्यों असे यह को बढ़ा मज़िदार सा एक इंसिडेंट हुआ था अभी कुछ महीने पहले करें चार-पाज महीने पहले मारे फैमली में फंक्षन था मेरा कजिन मुझे मिला और उसने अपना पूरा केस बताया वे जो अंकल है उसके पापा उन्होंने बताया था किस तरीके दे इसको बिजनस में लॉसे उए अंकल ने कैसे अपनी कमाई उसके बिजनस में लगाई क्या क्या हुआ तो मैं बैठा र अपनी बताया और वह सारा अपूर्छ ने खतम कर दें पूरी रहां मैंने उसे पूछा मैंने का वाई तूने बिजनस करना कहां से सीखा बतातो सब्सक्राइब कर गार्या कैसे बाते कर रहे हो यह दम में कॉमर्स बैकराउंट से उनक्राइब को मैं इसवेडिया थो थो थ याद है तो मैंने दीविजनेस की डिफिनेशन कि पर अब कर दो और सेublik थो को और को आपस में दूर दूरता कोई connection नहीं है जब भी मैं अपने किसी session में बोलता हो ना learning पे focus करो earning पे नहीं तो बहुत सारे लोगों को पता है क्या गलत फेमी हो जाती है हो सकता है आप में से भी कुछ लोगों को हुई हो उन्हें लगता है कि मैं schools की की बुक्स की बात कर रहा हूं कॉलिज की बुक्स की बात कर रहा हूं मैं हमेशा कहता हो ना कि अर्णिंग हमेशा future में है learning हमेशा present moment पे है learning पे focus करना है earning पे नहीं